Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट विकी। और दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने एक इलेक्ट्रिक Pressure washer का वीडियो डाला था जो कि Resqtech कंपनी का था। 1700 वाट्स का वो मॉडल था यूनिवर्सल मोटर के साथ में। तो दोस्तों, उस वीडियो को अच्छा रिस्पॉन्स आया है। इसके लिए जो Resqtech कंपनी है उसने मुझे एक उनका जो टॉप एंड मॉडल है, हायर मॉडल, सबसे हाई वाला, वो मुझे रिव्यू करने के लिए भेजा है। और करीब करीब दो महीने से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। दोस्तों, ये है Resqtech का एक्स फोर्स एक्सप्रेस। तो ये टू थाउजेंड वाट्स का मॉडल है दोस्तों। वन फोर्टी बार का इसमें प्रेशर जनरेट होता है और ये एक INDUCTION MOTOR वाला यूनिट है, जिसका मतलब ये है कि ये बहुत सालों तक, सालों साल तक ये चलेगा। INDUCTION MOTOR जनरली हम लोग जो घर पे यूज़ करते हैं ना, जितने भी आपके घर पे मोटर रहेंगे या फिर पानी, पानी खींचने के लिए हो या फिर आपके घर पे घरघंटी होगा, आटा पीसने का मशीन होगा, उसमें भी सब वही यूज़ होता है। और आपको तो पता होगा कि एक सालों साल तक उनको कुछ होता नहीं है, तो INDUCTION MOTOR होने की वजह से आ, सबसे बेस्ट इसका लाइफ आपको मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों, क्योंकि ये टॉप एंड मॉडल है तो इसके अंदर एक foam gun भी आता है। वो foam gun से हम लोग फोम बना सकते हैं और फोम वॉश भी कर सकते हैं। तो वही हम लोग करेंगे टाटा नेक्सन के साथ में। और एक जेसीबी भी मैंने धोया था एक्चुअली। मैं इस, मैंने इसको बहुत सारे मल्टीपर्पज़ यूज़ किया है और मेरे घर धोने के लिए भी मैंने उसको यूज़ किया है। तो तीन बार मैंने ऐसे इसको वॉश किया था और बहुत सारे चीज़ों पे मैंने यूज़ किया है इसको। और उसके बाद में मैं दो महीने के बाद में ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, टॉप मॉडल के कुछ और भी फीचर्स है, क्योंकि जो होस, होस पाइप होता है उसका भी लेंथ बहुत ज़्यादा दिया है लोग ने और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो प्रीवियस वाले में मिसिंग थी, लेकिन आपको इसमें वो मिल जाएंगी। और सारे भी जितने भी कनेक्टर्स उन्होंने दिए सारे के सारे ब्रास के। तो दोस्तों, ये है अपना Resqtech का एक्स फोर्स 2000 वाट्स 140 बार प्रेशर के साथ में। तो चलिए दोस्तों, अनबॉक्सिंग नहीं करेंगे, डायरेक्टली जितने भी इसके पार्ट्स हैं वो मैं असेंबली के टाइम पे दिखा दूंगा ताकि आपका भी टाइम बचे। और फिर हम लोग टाटा नेक्सन को फोम वॉश करेंगे अपने। और जेसीबी का भी एक वीडियो आने वाला है वो अलग से। और दोस्तों, जो सत्रह सौ वाट का मॉडल है उसका भी लिंक मैं यहाँ पे आई बटन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहाँ से चेकआउट कर लेना। और इस प्रोडक्ट का अमेजोन का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में हाईलाइट कर दूंगा, वहाँ से आप उसको चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों, ये है Resqtech का एक्स फोर्स एक्सप्रेस। 2000 वाट्स का पावर कंजम्पशन है, मतलब 2.2, 2.3 एचपी का इसके अंदर मोटर लगा हुआ है। 140 बार्स का ये प्रेशर है इसमें और 6.4 लीटर पर मिनट इसका कैपेसिटी है, मतलब ये थ्रो करेगा पानी। 140 बार मैक्सिमम प्रेशर। यहाँ पे देखिए ऑटो सक्शन फीचर के साथ में इधर अंदर ये INDUCTION MOTOR लगा हुआ है। ओके, यहाँ पे दोस्तों ऑन ऑफ का स्विच है। इधर आगे दो अटैचमेंट है, यहाँ से पानी अंदर जाएगा, यहाँ से पानी बाहर आएगा। ब्रास का ये दिया हुआ है तो काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों, ये कभी भी आपको किसी भी लाइव एनिमल्स पे यूज़ नहीं करना है, मतलब किसी के साथ आपका दोस्त हो, कोई दुश्मन हो, उसके ऊपर ये डायरेक्टली मत मारिए, क्योंकि बहुत हैवी फोर्स से पानी निकलता है।
तो दोस्तों सबसे पहले है ये गन। ये गन के यहाँ पे नीचे इधर होस पाइप लगेगा, ये इसका ट्रिगर है और ट्रिगर को रिलीज़ करने के लिए यहाँ पर बटन होता है। गन के आगे दोस्तों एक एक्सटेंशन होता है और अगर आपको फोम वॉश करना है तो गन के आगे फोम का बटन लगेगा, ये एक्सटेंशन नहीं लगेगा। एक्सटेंशन के आगे ऐसा एक नोज़ल लगेगा जिससे आप फ्लो को कंट्रोल कर सकते हो। तो इस तरह से हम लोग इसको लगा लेंगे। इसको हम लोग इस तरह से घुमा भी सकते हैं ताकि हम लोग जो आउटपुट है इसको स्प्रे में या फिर एक पॉइंटेड डायरेक्शन में उसको अपने हिसाब से कर सकते हैं वॉशिंग के दौरान। क्योंकि दोस्तों ये हाई एंड मॉडल है तो इसके साथ में एक एल शेप या फिर 90 डिग्री शेप नोजल भी आता है, जिससे आप जो टायर का नीचे का हिस्सा है उसको भी क्लीन कर सकते हो अच्छी तरीके से। उसके बाद में ये कुछ एडिशनल एक्सेसरीज दिए हैं उन लोग ने, तो इसमें एडिशनल टैप कनेक्टर्स भी दिए हुए हैं। उसके बाद में ये होस पाइप है, इसका जो लेंथ है वो सबसे बेस्ट है, एट मीटर का लेंथ है। और ये है इसका फोम बॉटल। तो फोम बॉटल में आप देख सकते हो ब्रास का कनेक्टर है, ये वन लीटर का फोम बॉटल होता है, एबीएस प्लास्टिक से बना हुआ है, तो उसका बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। बाहर से अगर आप अलग से लेने जाओगे तो हज़ार से ग्यारह सौ रुपया इसका अलग से कीमत होता है, क्योंकि ये हाई एंड मॉडल है तो इसकी वजह से इसमें इंक्लूडेड है। ये दोस्तों इसका ब्रास का एक्सटेंशन है, इसको ऐसे लगाकर हम लोग फिर जो हमारा गन है उसको अटैच कर सकते हैं। दोस्तों अभी जो मैं खोल रहा हूँ उसके अंदर आपको ये कनेक्टर लगाना है, तो इसके द्वारा आप अपने इनपुट को कनेक्ट कर सकते हो और उसके बाद उसके ऊपर ब्रास का आउटपुट वाला कनेक्टर लगा हुआ है। दोस्तों ये मैंने मेरे गार्डन का पाइप यहाँ पे अटैच कर दिया है, उसके आगे का जो कनेक्टर है वो भी साथ में ही मिलता है। उसके बाद में उसके ऊपर वाला जो हिस्सा है वहाँ पर लगेगा हमारा ये ब्लैक वाला होज पाइप, तो ऐसे पुश करके बस इसको अंदर ढकेल दीजिए और ये लग जाएगा। ओके सो दोस्तों अब है अपना वॉशिंग टाइम, सारा असेंबली हो चुका है। ये जो पाइप है वो इनपुट का पाइप है, देखिए पानी के अंदर भरा हुआ है, और दूसरा जो ब्लैक वाला पाइप है वो सीधा गन को अटैच हो गया है। और अभी हम लोग चालू करेंगे हमारा बटन और मेन स्विच। ओके दोस्तों सबसे पहला स्टेप है रिंसिंग। सबसे पहले हम लोग गाड़ी को गीला कर लेंगे ताकि हम लोग का फोम जो है वो अच्छे से चिपक जाए। चारों तरफ से हम लोग ये कर लेंगे। इसके लिए दोस्तों जो सेटिंग है उसको थोड़ा सा ब्रॉड रखिए ताकि अच्छी तरह से पूरी तरह से गीला हो जाए और पानी की खपत भी कम हो। और वैसे तो दोस्तों कार का जो पेंट होता है वो बहुत ही रेजिस्टेंट होता है, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप पॉइंटेड वाला इस पर जो स्प्रे है उसको यूज़ मत कीजिए, थोड़ा सा जाड़ा ही रखिए ताकि ताकि कोई डैमेज ना हो। लेकिन हाँ, जहाँ पर फाइबर है वहाँ पर आप पॉइंटेड वाला यूज़ कर सकते हो। तो ये कंप्लीट करता है हमारा रिंसिंग का पार्ट। उसके बाद दोस्तों हम लोग foam gun अटैच करके फिर इसको फोमिंग कर देंगे। तो दोस्तों ये है वेवेक्स का auto care foam blaster car shampoo. ये मैंने दोस्तों अमेज़न से लिया था, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में मेंशन कर दी है। दोस्तों एक लीटर के बॉटल में आप इसको 50 ml से लेके 100 ml तक डाल सकते हो। अगर आपको थिक फोम चाहिए तो 100 ml डालिए। और चलिए दोस्तों हम लोग अभी कर लेते हैं स्प्रे। देखिए क्या ज़बरदस्त फोम आ रहा है इसमें से। अभी हम लोग इसको चारों तरफ से मस्त पैकी फोमिंग कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
एकदम मज़ा आता है ये सब करने में। दोस्तों ये मैं फोर एक्स फॉरवर्ड कर दिया है। अगर आपको इसको नॉर्मली देखना होगा तो आप इसको प्लीज़ पॉइंट ट्वेंटी फाइव एक्स पे देख लीजिए, क्योंकि फिर आपका भी टाइम बचेगा इसमें। ओके दोस्तों, दुनिया में कितनी है नफ़रतें, फिर भी दिलों में है चाहते, मर भी जाए प्यार वाले, लुट भी जाए यार वाले, जिंदा रहती है बस उनकी मोहब्बतें। याद रखना दोस्तों, ये सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए था क्योंकि मुझे कुछ फिल करना था बीच में। उसके बाद में दोस्तों एक कपड़ा लीजिए, अगर आपके पास माइक्रो फाइबर क्लॉथ है तो बहुत ही अच्छा है, अगर आपके पास स्पॉन्ज है तो और भी अच्छा है। आप उसको अच्छे से इस तरह से क्लीन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन है इसके लिए मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। लेकिन अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा गंदा नहीं है तो फिर आपको इस ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इसको वॉश भी कर सकते हो, ये स्टेप आप स्किप कर सकते हो। कहने को साथ अपने ये दुनिया चलती है, लेकिन इस दिल में तन्हाई पलती है, बस तेरी याद तेरी याद साथ है। ये भी दोस्तों एक फिलर था एंटरटेनमेंट के लिए। अब दोस्तों वॉशिंग के बाद में अभी हम लोग एक और बार इसको रिंस कर देंगे और फिर तौलिया लेके इसको अच्छे से पोंछ देंगे। दोस्तों फ़िलहाल तो मेरी गाड़ी इतनी ज़्यादा गंदी नहीं थी, लेकिन एक मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें एक पूरी तरह से कीचड़ से भरी हुई कार में आपको वॉश करके दिखाऊंगा इससे। अगेन एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि आपको स्प्रे जो है वो थोड़ा सा थिक वाला यूज़ करना है। और हाँ दोस्तों, जेसीबी का वीडियो आने वाला है, इसीलिए आप बने रहिए। अगर वीडियो अपलोडेड है तो आप आई बटन में जाके अभी उसको देख सकते हो। अभी आप देख सकते हो दोस्तों कार कितनी चकाचक, सब कुछ क्लीन निकल गया है और बहुत ही अच्छा फील होता है जब आपकी कार इतनी अच्छी क्लीन हो तो। दोस्तों अभी टायर के साइड का क्लीनिंग हम लोग कर लेंगे। आप यहाँ पर स्ट्रेट वाला यूज़ करके टायर को पहले क्लीन कर लीजिए और उसके बाद में हम लोग 90 वाला जो हम लोग का एंगल है उसको यूज़ करके जो अंदर वाली साइड है उसको हम लोग निकाल सकते हैं। दोस्तों ऊपर का क्लीन हो जाने के बाद में हम लोग 90 अटैच करके ये जो टायर के ऊपर का कीचड़ है उसको हम लोग निकाल लेंगे। अब मैंने 90 अटैच कर दिया है और ऐसे करके आपको स्प्रे करना होता है, और क्योंकि फोर्स ज़्यादा होता है और क्योंकि ये जो 90 है उसका बाय डिफ़ॉल्ट स्प्रे जो है वो पॉइंटेड होता है, तो इसकी वजह से फोर्स ज़्यादा जनरेट होके वो सारा कीचड़ जो है वो निकल जाएगा। और दोस्तों एक मिनट के बाद में ये देख सकते हो कि ये पूरी तरह से अच्छे से क्लीन हो गया है। अभी जो टायर का रिम है उसको हम लोग अच्छे से क्लीन कर लेंगे। दोस्तों अभी ये देखिए वॉक अराउंड करते हैं अच्छे से कार क्लीन हो जाने के बाद में आप देख सकते हो कांच वगैरह पूरा क्रिस्टल क्लियर है और ये आप चेकआउट कर लीजिए। दोस्तों बेकरार में बेकरार, बस अब किसी से जल्दी से प्यार हो जाए, अब के साल मेरा ये हाल, ख़त्म ये मेरा इंतज़ार हो जाए। किस शहर में रहती है वो, मैं उसे ढूंढूं यहाँ वहाँ कहाँ, यहाँ वहाँ कहाँ। <laughs> ये भी दोस्तों एंटरटेनमेंट के लिए था ताकि मैं फिल कर सकूँ। अब देख लीजिए कार मस्त से क्लीन हो गई है।
तो दोस्तों कार को अभी हम लोग ने चकाचक Dho dala है और ये था सब कुछ Resqtech एक्सफोर्स के एक्सप्रेस पावर washer के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। Please like share subscribe. Product की लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स फर्स्ट कमेंट में हाईलाइटेड है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। Thank you for watching और have a safe time. Bye bye.